Hey guys, welcome to UNWIRED ACADEMY. आज हमारा टॉपिक है hill road maintenance and equipment of road. ये सारे MCQs previous year के क्वेश्चंस से उठाए गए हैं, तो सारे इंपॉर्टेंट हैं और ये किसी भी एग्जाम्स में आ सकते हैं, जैसे UPPSC, BPSC, JPSC, RPSC, Chhattisgarh PSC के ए या जेई एग्जामिनेशन में। सो सारे इक्वली इक्वल इंपॉर्टेंट हैं, आप सबको पढ़िए और बिल्कुल ये एग्जामिनेशंस में आएंगे because उन्हीं एग्जाम से ये क्वेश्चंस लिए गए हैं। तो अब चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सपोर्ट करें, because अगर वीडियोस कंटिन्यू आप चाहते हैं तो चैनल को सपोर्ट करना बनता है, क्योंकि बहुत मेहनत लगती है। आप भी जानते हैं एक एक चीज़ को लेके आना आपके पास इन वीडियो फॉर्म, ताकि आप समझ पाओ, एक कुछ नॉलेज गेन पाओ और आसानी हो। तो प्लीज़ जितना हो सके आप चैनल को सपोर्ट करें as much as you want. आप चाहें तो बारकोड स्कैन करके डायरेक्ट पे कर सकते हैं या फिर इस नंबर को यूज़ करके फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम के थ्रू पे कर सकते हैं। तो चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। Our first question is horizontal alignment in mountainous country is conditioned by. इनका कहना का मतलब है कि किसके बेसिस पे हम लोग अलाइनमेंट डिसाइड करते हैं कि वो बनेगा। तो देखिए ये होता है cost of the right way, because हमको ये नहीं पता कि किस माउंटेन में, ये नहीं पता कि कहाँ पे ज़्यादा कट करना होगा, कहाँ पे ज़्यादा ब्लास्ट करना होगा, तो कहाँ पे कॉस्ट ज़्यादा लगेगी। तो मेन फैक्टर कॉस्ट ही होता है, इफेक्ट करता है पूरे प्रोजेक्ट को। इसीलिए कॉस्ट के बेसिस पे, cost of the right way is the basis to design the horizontal alignment in mountainous country. Next बात करें, the terrain may be classified as mountainous terrain if the cross slope is. तो क्रॉस स्लोप हमने बहुत सारे अपने ज्योमेट्रिक डिजाइन में भी बात की थी। अगर माउंटेन की बात कर रहा है तो उसमें क्रॉस स्लोप कितना होता है, 25 टू 60% के बीच में। वहीं पे अगर मोर देन 60% होगा तो दिस इज स्टीप। वहीं पे अगर बिटवीन 10 टू 25% है तो दिस इज रोलिंग, एंड अगर 10% से नीचे है तो इसको कहते हैं प्लेन। टेरेन की बात करें तो ये plain terrain, steep terrain, rolling terrain, और वहीं, अ, माउंटेन की पूछ रहा है तो ये 25 से 60 के बीच में होता है। Next question is widening of road in hilly region is done. किस चीज मतलब किस बेसिस पे करते हैं? तो कभी भी वाइडनिंग जो सड़क की होती है ये इनर साइड से होती है, ना कि outer side, because outer side तो ऑलरेडी वैली होता है, खाई होती है। तो हमेशा जब अगर चौड़ाई करना होता है तो पत्थर जो होता है इसको हम लोग कट आउट करते हैं, फिर इनर साइड में इंक्रीज करते हैं इसकी जो चौड़ाई होती है। तो वाइडनिंग जब भी रोड का होगा हिली रीजन में तो on the inner side. The formula for calculating super elevation of for the hilly road. तो कभी भी जो जनरल हम लोग का सुपर एलिवेशन फार्मूला होता है V square by one twenty seven R, इसका पॉइंट सेवेंटी फाइव परसेंट यूज करते हैं हम लोग हिली रीजन में या मिक्स्ड कंडीशन में। तो क्या हो जाएगा, equal to V square by two twenty five R.
तो बी आंसर हो जाएगा। For night travel, the length of a valley curve should be such that the headlight beam distance is same as. Valley curve में हेडलाइट के बेसिस पे भी हम लोग जो वैली होती है उसको डिजाइन करते हैं। इट मीन्स जो एसएसडी है उसके इक्विवेलेंट होना चाहिए, यानी कि अगर वैली है तो यहाँ से ऐसा नहीं है कि भाई यहाँ पे दिख ही नहीं रहा, तो यहाँ पे जो व्हीकल होगी एटलीस्ट वैली पूरा मतलब कवर करना चाहिए। तो जो हेडलाइट साइट होगी वो एसएसडी के इक्विवेलेंट होना चाहिए ताकि वो स्टॉप हो सके अगर व्हीकल आ रही है तो, या फिर कोई वहाँ पे रुकावट है तो। एक किसके इक्विवेलेंट होगा, तो स्टॉपिंग साइट डिस्टेंस के इक्विवेलेंट होना चाहिए। Ruling design speed for national highways in mountainous terrain, तो माउंटेनियस हिली रोड में रूलिंग डिजाइन क्या है, 50 kilometre per hour national highways के लिए और स्टेट हाईवेज के लिए। मिनिमम जो होता है वो 40, वहीं पे अगर मैक्स की बात करें तो 50 किलोमीटर पर आवर, तो सी अपना आंसर हो जाएगा। In hill roads the alignment with minimum resisting length is preferred if, देखिए अगर ये अपने जो डिजायर्ड जो जियोमेट्रिक्स है रोड का उसको फिलफिल कर देता है तब हम लोग इस अलाइनमेंट्स में मतलब मिनिमम, अ, रेसिस्टिंग लेंथ दे देते हैं, प्रीफर करते हैं, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। The minimum design speed for hair pin bends, hair pin bend क्या होता है, जैसे आपने, अ, घरों में देखा होगा जो लेडीज या फिर जो लड़कियां लगाती हैं पिन, वो हेयर पिन बेंड के टाइप में बेंडिंग होती है, जस्ट लाइक दिस। अगर हम प्लान देखें यहाँ से यहाँ तक अगर इस रोड को कवर करें तो ये कुछ हेयर पिन टाइप का लग रहा है, जिससे जो हेयर क्लिपर्स होता है उस टाइप का, इसीलिए इसको हेयर पिन बेंड भी कहते हैं। और इस पे जो स्पीड होती है वो मैक्सिमम होनी चाहिए, मिनिमम डिजाइन स्पीड जो पूछ रहा है यहाँ पे वो होनी चाहिए आपको 20 किलोमीटर पर आवर। 20 किलोमीटर से ज़्यादा, बीस, ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो यही मिनिमम स्पीड जो design speed hair pin bends पे दी जाती है। The walls which are necessary on the hillside of the road where way where earth has to be retained from slipping are known as. देखिए अगर ये ब्रेस्ट वॉल इसको कहते हैं, अगर ये रोड है और ये वैली साइड है तो वैली साइड में एक रिटेनिंग वॉल होता है और यहाँ पे एक पारापेट देते हैं जिससे मतलब वैली साइड जो अगर व्हीकल ट्रैवल कर रही है तो उधर ना गिरे, एक रुकावट टाइप का। और ये सरचार्ज लोडिंग है अगर ये हिल साइड है तो ये स्लीपिंग को रोकने के लिए हम लोग ब्रेस्ट वॉल प्रोवाइड करते हैं। तो वही पूछ रहा है जो स्लीपिंग्स को रोकने के लिए, रिटेन करने के लिए जो हम लोग एक, अ, रॉक या फिर प्रोवाइड करते हैं हिल साइड में वॉल, उसको क्या कहते हैं, तो इसको ब्रेस्ट वॉल कहते हैं। The first stage of deciding the alignment of hill road is, देखिए कभी भी अगर हम कोई भी रोड या फिर डिजाइन कर रहे हैं तो हमको पहले तो मैप देखना पड़ता है, सेकंड रिकॉनेसेंस करते हैं, तो सेक-, अब इसमें देखेंगे कहीं पे मैप है तो नहीं है। थर्ड हम करते हैं प्रिलिमिनरी सर्वे, फोर्थ हम करते हैं डिटेल्ड सर्वे। तो ये रिकॉनेंस क्या होता है, एक बार हम मेनली इसमें फ्लाइट यूज़ करते हैं, फ्लाइट या प्लेन यूज़ करते हैं और इससे पूरे टेरेन को देखते हैं कि कहाँ से हम लोग शुरू कर सकते हैं और कहाँ से अलाइनमेंट पास कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, the best binder material for stone aggregate in patch repair work during rainy season with heavy traffic is. तो ये होता है बिटुमिनियस इमल्सन। अब इमल्सन की प्रॉपर्टी क्या है, ये बारिश में भी मतलब हेल्प करता है और एज ए सामान्य जो मौसम होता है उसमें भी हेल्प करता है प्रॉपरली सील करने के लिए जो रोड होता है उसको। प्लस इमल्सन उसको कहते हैं जो कि अगर दो सॉल्यूशन है तो एक दूसरे में वो घुलनशील नहीं होता, इसमें 60% विटामिन होता है, बाकी वाटर यूज किया जाता है। तो बेस्ट बाइंडर मटेरियल जो होगा वो कौन सा होगा, बिटुमिनियस इमल्सन रेनी सीजन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, in a bituminous pavement alligator cracking is mainly due to. Alligator cracking क्या होता है, एक रोड है तो इसमें आपने देखा होगा कहीं कहीं पे क्रैक्स पड़े रहते हैं, this is known as crocodile और एलिगेटर क्रैकिंग जो रोड्स में होते हैं, ये स्ट्रेस के चलते उसमें आ जाते हैं। तो ये किस चीज़ के मेनली ड्यू टू किस लिए होता है, तो याद कर लीजिए जब भी एलिगेटर क्रैकिंग होता है ये रिपीटेड स्ट्रेस एप्लीकेशन होगा अगर रोड पे तो वहां पे फिर दरारें आती हैं, that is known as alligator cracking. तो fatigue causing from repeated stress application. Next question की बात करें, down town of down time of an equipment is. Down time कब होगा, जब वो अपनी प्राइमरी जो उसका काम है इक्विपमेंट का अगर वो नहीं कर पाए उस पीरियड को हम डाउन टाइम कहेंगे। तो अगर हम पढ़े the time when equipment shall have to be return, नहीं, the period of time when equipment is idle, idle मतलब ऐसा थोड़े ही, आइडल तो काम नहीं है तब है। The period of time that is equipment fails to provide और perform its primary function, this is known as down time. आपने सुना होगा कि सर्वर डाउन है, server is down, it means जो सर्वर का काम है जब इंटरनेट एक्सेस करने के लिए उस वेबसाइट को, वो डाउन चल रहा है, यानी कि प्राइमरी फंक्शन अप, अपना प्रोवाइड नहीं कर रहा है, इसीलिए सर्वर डाउन, तो वो उसका डाउन टाइम है। जैसे बैंक्स में आपने सुना होगा कि सर्वर अभी डाउन है, अभी काम नहीं हो सकता। Just like that down time of an equipment is the time at which the equipment fails to provide its primary function. Next question is among the following excavator the most suitable excavator for dredging. Dredging क्या होता है? This is known as dredging. मतलब अगर सतह पे से कुछ निकालना हो, समथिंग कैच करके, जो जैसे मिट्टी टाइप में, तो इस समय ड्रैग लाइन जो होता है ये यूज किया जाता है। This is, this equipment is known as drag line excavator और इसको यूज करते हैं इस टाइप के ड्रेजिंग वर्क के लिए। तो आंसर क्या हो जाएगा? ड्रेजिंग। स्क्रैप के लिए आपको पता है ये समतल प्लस खुरचने के काम आता है। फ्रंट शॉवल यानी आगे की तरफ से मिट्टी को उठाने में काम आता है। बैक हो में क्या होता है? पीछे से समतल और उठाने का भी काम करता है, खुदाई का भी काम करता है बैक हो जो एक्सकेवेटर होता है, बट ड्रेजिंग के लिए ड्रैग लाइन यूज की जाती है। नेक्स्ट बात करें <clears throat> सॉरी नेक्स्ट बात करें physical life of an nine physical, physical life of an equipment is defined at. Physical life क्या होता है?
Physical life of an equipment is defined as at the age which the equipment is worn out and it can no longer reliably produce. अगर रिलेबल नहीं हो इक्विपमेंट और खराब हो गया हो, दैट इज इट्स लाइफ। अगर मान लीजिए आपकी उम्र जो है पच्चीस से आपकी जॉब शुरू होती है और साठ पे ख़त्म हो जाती है, तो अगर पूछा जाए से आपकी जॉब लाइफ क्या है तो ट्वेंटी फाइव टू सिक्सटी, यही रिलेबल टाइम था आपका, इसी टाइम आप काम कर सकते थे, इसके बाद तो एंड हो चुका है। यानी इक्विपमेंट की फिजिकल लाइफ भी पच्चीस से, या एक एग्जांपल दे रहा हूँ, पच्चीस से साठ अगर मान लेते हैं ये था, तो इतना ही रिलेबल उसकी लाइफ टाइम थी, यानी कि जिस, जिस टाइम में वो काम कर सके, इसके बाद उसको एक्स्ट्रा पैसे जो मतलब जो मिल रहे थे कंपनी से वो नहीं मिलेंगे, बिकॉज इसकी टाइम एंड हो चुकी है। It means age at which equipment is worn out, खराब हो चुका हो, and it can no longer reliably produce जो भी वर्क होगा उसको, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। आई होप आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो तो बगल में एक बेल आइकन होगा, उस बेल आइकन पे भी क्लिक कर दें, बिकॉज नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे अगर कोई वीडियो नेक्स्ट अपलोड होता है तो। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, पढ़ते रहिए और आई होप कि अच्छे से एग्जाम्स में क्वेश्चंस आएँ और आप सक्सेसफुल हो।